सब्सक्राइब करें हमारे मेडिकल चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं आप सभी स्वस्थ और मस्त होंगे। आज की इस वीडियो में आप सभी को मैं बताऊंगा जो IgG Test आप कराते हैं, IgG और IgM, ये जो आप टेस्ट कराते हैं इनका पॉजिटिव और नेगेटिव होने का मतलब क्या होता है। अगर IgG positive आ जाता है तो आपको क्या करना है, IgM अगर पॉजिटिव आ जाता है तो आपको क्या करना है। तो इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है और ये कब पॉजिटिव आता है, यानी कि IgG positive कब आएगा, IgM positive कब आएगा। सो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, और वीडियो को बारीकी से अंत तक जरूर देखिएगा, सारे डाउट्स आपके क्लियर हो जाएंगे IgG से रिलेटेड और IgM से रिलेटेड। सबसे पहले समझ लेते हैं IgG IgM होता क्या है। ये एक स्पेशल प्रकार की एंटीबॉडीज़ होती है, इम्यूनोग्लोबुलिन्स, जो कि हमारे शरीर में रिप्रेजेंट करते हैं कि कंडीशन क्या है। जैसे मान लीजिए मैं एक ग्राफ के जरिए आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पर मैं एक ग्राफ बनाऊंगा और इस ग्राफ से आप समझने की कोशिश कीजिएगा, जो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। यहाँ देखिएगा, किसी पेशेंट को इन्फेक्शन हुआ, मान लीजिए इस टाइम पर पेशेंट को इन्फेक्शन हुआ और उसके सिम्टम्स पेशेंट को आएंगे सात दिन के अंदर, सेवन डेज। ओके, तो ये सेवन डेज जो हैं, इस सेवन डेज को हम कहेंगे इंक्यूबेशन पीरियड, IP, right. तो ये इंक्यूबेशन पीरियड क्या होता है, जो सिम्टम्स प्रोड्यूस हो रहे हैं पेशेंट के वो कितने दिन में हो रहे हैं, यानी कि आज इन्फेक्शन हुआ, आज से सात दिन बाद उस बीमारी के लक्षण हमें दिखाई देने लगे हैं, उस पीरियड को हम कहते हैं इंक्यूबेशन पीरियड। अगर वीडियोस नहीं देखा है तो रिसेंटली में एक वीडियोस अभी अपलोड हुआ है इंक्यूबेशन पीरियड्स के बारे में, आप जाकर चेक कर सकते हैं, प्लेलिस्ट देखें या फिर आप रिसेंट वीडियोस में जाकर के आप चेक करें, चैनल पर विजिट करें, आपको वीडियोस देखने को मिल जाएगी इंक्यूबेशन पीरियड क्या होता है। अब हम यहाँ से आगे चलते हैं। मान लीजिए किसी पेशेंट को सात दिन हो चुके हैं इन्फेक्शन हुए। अब हम यहाँ पर एंटीबॉडीज़ टेस्ट कराते हैं। मान लीजिए एंटीबॉडीज़ अगर टेस्ट कराते हैं तो ये एंटीबॉडीज़ जो टेस्ट है, ये एंटीबॉडीज़ टेस्ट आपका नेगेटिव आएगा या पॉजिटिव आएगा। तो यहाँ पर क्या होगा, मान लीजिए हमने एंटीबॉडीज़ टेस्ट कराया, एंटीबॉडीज़ टेस्ट कराया, राइट। तो एंटीबॉडीज जो टेस्ट हमने कराया है, यहाँ पर जो फेज है ये सात दिन के बाद फेज स्टार्ट हो रहा है। ये जो सात दिन के बाद फेज स्टार्ट हो रहा है, ये फेज कौन सा होगा आपका, एक्यूट में, जो करंट में सिचुएशन, जो करंट में इन्फेक्शन एक्टिव फेज में होगा। तो जब एक्टिव फेज में इन्फेक्शन होता है तो ऐसी कंडीशन में आपका IgM positive आएगा। तो जब आपका रिपोर्ट आप कराएंगे तो ऐसी कंडीशन में IgM positive आएगा, राइट। तो ऐसे पेशेंट्स जिनका IgM positive आ रहा है, इन पेशेंट को समझ जाना चाहिए कि हमारा जो इन्फेक्शन है वो चौदह दिन के अंदर अंदर अभी है। ओके, तो चौदह दिन के अंदर अंदर जो पेशेंट्स का इन्फेक्शन हुआ है या उनको करंट में एक्टिव इन्फेक्शन चल रहा है, उन पेशेंट्स को IgM positive आएगा। अब मान लीजिए कुछ पेशेंट्स ऐसे हैं जिनका IgM negative है लेकिन उनको IgG positive आ रहा है, तो चौदह दिन के बाद क्या होता है, IgG जो एंटीबॉडीज होती है वो प्रोड्यूस हो जाती है, वो डेवलप हो जाती है। तो जब ये यहाँ पर ये क्या होगा, निगेटिव हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि सात दिन के फेज में देखिए इंक्यूबेशन पीरियड था, फिर ये चौदह दिन यहाँ से लेकर ये चौदह दिन में IgM positive रहेगा, ये एंटीबॉडीज डेवलप होगी, ठीक है। उसके बाद में क्या होता है, आपका दूसरा एंटीबॉडीज डेवलप होगा IgG। तो IgG यहाँ से डेवलप होगा, यहाँ से IgG डेवलप होगा और ये IgG आपका लॉन्ग टाइम के लिए जा सकता है। लॉन्ग टाइम के लिए जैसे कि चौदह दिन बाद अगर आप टेस्ट कराते हैं तो आपका IgG positive आएगा। IgG positive आ गया, इसका मतलब है कि आपके चौदह दिन निकल चुके हैं और आप सेफ हैं और आप रिकवरी फेज में हैं। आपका जो इन्फेक्शन है अब वो धीरे-धीरे कम होता चला जाएगा, आप ठीक होने लगेंगे, आप ठीक होने के स्टेज पर हैं। अब ये IgG जो एंटीबॉडीज़ बनी है, ये एंटीबॉडीज़ लंबे समय तक जा सकती है, जैसे कि थ्री मंथ के लिए या सिक्स मंथ के लिए, नाइन मंथ के लिए या ट्वेल्व मंथ के लिए। तो ये डिपेंड करता है कि किस बॉडी में आ, कैसी इम्यूनिटी है या फिर उस बॉडी में आ, क्या कितना इन्फेक्शंस है या फिर किस बेसिस पर आ, हमारी बॉडी मूव कर रही है, उस बॉडी स्टेटस क्या है, सारी चीज़ें इस पर डिपेंड करती हैं। तो इस बेसिस पर आपकी ये तीन महीने तक कंटिन्यूसली बनी रह सकती है, छः महीने तक बनी रह सकती है, नौ महीने तक बनी रह सकती है और किसी किसी में आगे काफ़ी टाइम तक ये बनी रह सकती है। जिसकी वजह से क्या होगा कि अगर आपको रिपीट एक्सपोजर होता है, रिपीट एक्सपोजर अगर किसी पेशेंट को होता है तो उस पेशेंट को ज़्यादा रिस्क नहीं है, नो रिस्क।
क्योंकि उसके अंदर IgG जो एंटीबॉडीज़ है वो बन चुकी है और ये आफ्टर 14 डेज, यानी कि ये आफ्टर 14 डेज के बाद ही प्रोड्यूस होती है। ठीक है, तो ये हमारे लिए सबसे बढ़िया बात है। ओके, अब आपके समझ में आ गया होगा कि IgM positive आता है, इसका मतलब क्या है कि हम करंट, अ, सिचुएशन में हमारे अंदर इन्फेक्शन है, एक्टिव इन्फेक्शन है, और IgG positive आता है, इसका मतलब है कि हमारे बॉडी में इन्फेक्शन कम हो गया है और हम ठीक होने के स्टेट पर हैं, हम रिकवरी फेज में हैं। सो आई होप कि इस वीडियो से आप समझ गए होंगे IgG और IgM positive negative means क्या होता है। आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, ठीक है, thanks for watching, have a nice day.